हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों आज है 22 अप्रैल और आज के वीडियो में हम 22 अप्रैल से संबंधित Uttar Pradesh के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। इस वीडियो की अगर आपको PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे आपको सारी PDF एक साथ मिल जाती हैं। और दोस्तों वीडियो के अंत में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यूपी करंट अफेयर्स की लास्ट सिक्स मंथ की एक PDF ebook हमने तैयार की है जुलाई 2022 से लेकर के दिसंबर 2022 तक की। तो अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो इसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको जनवरी और फरवरी 2023 मंथ की PDF ebook download करनी है Uttar Pradesh करंट अफेयर्स की, तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और अगर इसे डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों ये जो PDF ebook है ये इसमें करंट अफेयर्स के साथ साथ यूपी जीके के भी सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया गया है। चलिए शुरू करते हैं करंट अफेयर्स का सेशन। तो आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, 100 दिन का काम पूरा करने वाले परिवारों की संख्या के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो जो हमारा Uttar Pradesh है ये जो है मनरेगा के तहत काम देने की 100 दिनों का काम देने के मामले में शीर्ष पर है। अगला है, Uttar Pradesh के हरकोट बटलर प्राविधिक विद्यालय विश्वविद्यालय के किस प्रोफेसर द्वारा एक धुआं रहित चूल्हा तैयार किया गया? ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट होगा, ए और बी दोनों, यानी प्रोफेसर जे भास्कर और प्रोफेसर ए के राठौर के द्वारा। अगला है, साल 2023 के लिए लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये दिया जाएगा आशा भोसले को। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। और ये दूसरी बार इस, इस पुरस्कार को दिया जा रहा है, ये ध्यान रखेंगे, पहली बार पीएम मोदी को दिया गया था। अगला है, हाल ही में जारी एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे धनी शहर कौन सा रहा? तो दुनिया का जो सबसे धनी शहर है वो रहा है New York. Option number C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला है, गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए किस राज्य ने पहली बार जल बजट अपनाया है? तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, केरल ने। अगला है, दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट कौन सा देश बना? तो दुनिया का जो सबसे बड़ा नार्को स्टेट है वो बना है सीरिया। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। और नार्को स्टेट का मतलब क्या होता है? तो नार्को स्टेट का मतलब होता है कि कोई भी देश जो कि अपनी अर्थव्यवस्था चलाने के लिए पूरी तरह से नशे के निर्यात पर निर्भर होता है। अगला है, आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले दुनिया के चौथे बल्लेबाज कौन बने? तो ये बने हैं रोहित शर्मा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा।
तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में हुई घोषणा के अनुसार Uttar Pradesh का पहला महिला विश्वविद्यालय कहाँ पर बनेगा? तो ये बनेगा गोरखपुर में। ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों गोरखपुर में प्रदेश का पहला महिला विश्वविद्यालय बनेगा। यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सारी सुविधाएं उपलब्ध होंगी। सी एस आर के तहत करीब 700 करोड़ रुपए की लागत से गोरखपुर जिले में ये प्रस्तावित महिला विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा। ठीक है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा कि प्रदेश का जो पहला महिला विश्वविद्यालय है वो कहाँ पे बनेगा, तो गोरखपुर में ये बनेगा। ठीक है, और 700 करोड़ रुपए की लागत लगभग इसमें आएगी। इस विश्वविद्यालय में प्राथमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक की व्यवस्था होगी। बालिकाओं के उत्थान के लिए जरूरी सुविधाओं के आकलन हेतु कंसल्टेंसी फर्म को जिम्मेदारी दी गई है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि प्रदेश का जो पहला महिला विश्वविद्यालय है वो कहाँ पे बनेगा, गोरखपुर में ये बनेगा। ठीक है, और अगर हम बात करें कि एरिया की, लगभग कितने एरिया में ये जो महिला विश्वविद्यालय है वो बनेगा, तो 100 एकड़ की ज़मीन पर जो है लगभग ये विश्वविद्यालय बनाया जाएगा। ठीक है, और इसकी जो जानकारी है वो किसने दी है, तो ये हम बात करें तो 20 अप्रैल को जो है जो मंडल आयुक्त हैं गोरखपुर के रवि कुमार, उनके द्वारा ये जानकारी दी गई है। तो ध्यान रखेंगे प्रदेश का पहला महिला विश्वविद्यालय कहाँ पे बनेगा, गोरखपुर में ये बनेगा। अगला है, आई ओ आर ने किस जिला प्रशासन को विश्व रिकॉर्ड का खिताब दिया है? तो ऑप्शन नंबर, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, वाराणसी। और आई ओ आर का मतलब क्या है, इंपोर्टर ऑफ रिकॉर्ड, ये इसका फुल फॉर्म। वाराणसी जिला प्रशासन ने कई स्थानों पर एक प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में अधिकतम संख्या में प्रतिभागियों के लिए इंडिया रिकॉर्ड्स अकादमी द्वारा प्रमाणित एक विश्व रिकॉर्ड हासिल किया है। प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता ये 13 अप्रैल 2023 को आयोजित की गई थी और जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में भारत की अध्यक्षता वसुधैव कुटुंबकम पर ये केंद्रित थी। यानी ये जो प्रतियोगिता आयोजित की गई थी वो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में जो भारत इस बार अध्यक्ष है तो इसी पर जो है वसुधैव कुटुंबकम पर ये आधारित थी। तो इसमें जो वाराणसी है उसने इसमें जो है विश्व रिकॉर्ड हासिल किया है। ठीक, तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे, वाराणसी। अगला है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने आवारा कुत्तों की संख्या नियंत्रित करने के लिए एनिमल वर्स कंट्रोल सेंटर खोलने जा रही है? तो कौन सी सरकार जो है आवारा कुत्तों पर नियंत्रण करेगी? ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा सी, जो Uttar Pradesh सरकार है वो आवारा कुत्तों पर अब नियंत्रण करेगी। इसके लिए सरकार क्या कर रही है, तो इसके लिए सरकार जो है नगर निगमों में एनिमल वर्स कंट्रोल सेंटर खोलने जा रही है और इसके लिए श्वान पशु प्रबंधन मैनुअल जारी की जा चुकी है। ठीक है, श्वान प्रबंधन जो मैनुअल है उसे भी जारी किया जा चुका है।
हर जिले में पशु क्रूरता निवारण समिति भी बनाई जाएगी। तो जो उद्देश्य है राज्य का कि सड़क पर इधर उधर घूमने वाले जो कुत्ते हैं उनकी संख्या को नियंत्रित किया जाए। 2019 की अगर हम रिपोर्ट की बात करें तो भारत में 11.53 करोड़ से अधिक निराश्रित कुत्ते हैं। इनमें से 20.59 लाख से अधिक यूपी में है। यूपी में 4.22 लाख से अधिक पालतू कुत्ते हैं। ठीक है, ये यहाँ पे क्या होगा, पालतू। तो ये है रिपोर्ट के आंकड़े की जो Uttar Pradesh में कुत्तों की संख्या है वो लगभग साढ़े बीस लाख के आसपास है। ठीक है, और इसी को लेकर के अब जो राज्य सरकार है उसने क्या किया है कि जो आवारा कुत्ते हैं उन पर नियंत्रण किया जाएगा। और दोस्तों जो स्वान, जो ये स्वान प्रबंधन मैनुअल जारी किया गया है इसके तहत कई सारी बातें, जैसे जो भी कोई व्यक्ति अगर कुत्ता पालता है तो उसके लिए कई सारे नियम बताए गए हैं। जैसे जो भी पशु रखेगा, जो भी कुत्ता रखेगा, उसको जो है पड़ोसियों का भी ध्यान रखना होगा। पालतू जानवरों का टीकाकरण उसको कराना अनिवार्य होगा। इसके अलावा पालतू कुत्तों की नसबंदी भी कराना ज़रूरी है। और इसके अलावा पालतू कुत्ते अधिक ना भौंकें, इसका भी ध्यान जो है जो मालिक होगा उसको रखना होगा। भौंकने से रोकने के लिए मास्क नहीं लगाया जाना चाहिए, ये एक यहाँ पे दिया गया है क्योंकि पशु पर किसी भी तरह की क्रूरता नहीं की जा सकती है। पालतू कुत्तों को इधर उधर परित्याग करना एक दंडनीय अपराध होगा, क्योंकि किसी भी पशु को आप इधर या उधर कहीं जगह पर छोड़ नहीं सकते। तो ये सब है। और ऐसे जो नियम बनाए गए हैं अगर इनका कोई पालन नहीं करता है तो उस पर जो है कार्यवाही भी की जाएगी और उसके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। तो ऐसा जो राज्य सरकार है वो कुत्तों को नियंत्रित करने के लिए जो है ऐसा कर रही है। और पशु क्रूरता निवारण समिति भी बनाई गई है जिससे कि कोई व्यक्ति पशुओं पर क्रूर ही व्यवहार ना कर सके। अगला है हरून ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 में भारत किस स्थान पर रहा? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, भारत रहा है तीसरे स्थान पर। दोस्तों हरून द्वारा ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 अभी जारी किया गया है। इसमें भारत जो है वो अमेरिका, चीन के बाद दुनिया के तीसरे सबसे बड़े यूनिकॉर्न वाले देश के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है। हालांकि यह हरून ग्लोबल 500 इंडेक्स में पांचवें स्थान पर है, जो दुनिया भर में 500 सबसे मूल्यवान गैर राज्य नियंत्रित व्यवसायों की सूची है। Sequoia Capital, Tiger Global Management और सॉफ्ट बैंक ये शीर्ष तीन यूनिकॉर्न निवेशक हैं। तो यहाँ से आपको यही ध्यान रखना है कि हरून द्वारा जो ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 अभी जारी किया गया इसमें भारत तीसरे स्थान पे है अमेरिका और चीन के बाद। और अगर हरून ग्लोबल 500 इंडेक्स की अगर हम बात करें, ये अलग इंडेक्स है, तो इसमें भारत जो है वो पांचवें स्थान पर आता है।
अगला है, वीरता पुरस्कार पाने वाली पहली महिला एयरफोर्स अधिकारी कौन बनी? तो वीरता पुरस्कार पाने वाली जो पहली महिला एयरफोर्स अधिकारी है वो बनी है दीपिका मिश्रा। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों विंग कमांडर दीपिका मिश्रा हैं, ये जो है वीरता पुरस्कार, वीरता पदक अगर हम कहें, उसको पाने वाली पहली महिला वायुसेना अधिकारी बन गई है। इस अवार्ड की घोषणा पिछले साल स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति द्वारा की गई थी। भारतीय वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari ने नई दिल्ली में आयोजित एक अलंकरण समारोह, एक समारोह था, उसी के दौरान जो है दीपिका को सम्मानित किया। दीपिका मिश्रा को अगस्त 2021 में उत्तरी मध्य प्रदेश में आई बाढ़ में मानवीय सहायता देने के लिए तैनात किया गया था। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि पहली महिला है एयरफोर्स की जिसको वीरता पदक दिया गया है। तो ध्यान रखेंगे ये पहली महिला बन गई है वीरता पदक को पाने वाली। नाम क्या रहेगा तो ध्यान रखेंगे दीपिका मिश्रा, ये इनका नाम है। अगला है, हाल ही में साथी पोर्टल और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया है कृषि मंत्रालय द्वारा। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने साथी पोर्टल यानी seed traceability authentication and holistic inventory, ये साथी का फुल फॉर्म होगा, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे। तो और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है, इसका उपयोग क्या होगा? तो बीज उत्पादन, गुणवत्ता बीज पहचान और बीज प्रमाणन की चुनौतियों के समाधान के लिए इसका यूज किया जाएगा। इसे उत्तम बीज समृद्ध किसान की थीम पर विकसित किया गया है। सरकार विभिन्न योजनाओं और कार्यक्रमों के माध्यम से कृषि क्षेत्र की चुनौतियों को दूर करने का प्रयास कर रही है। तो ध्यान रखेंगे आप कि हाल ही में साथी पोर्टल और एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? तो कृषि मंत्रालय के द्वारा, और जो केंद्रीय कृषि मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। इसका उद्देश्य क्या है? साथी पोर्टल हो गया और मोबाइल एप्लीकेशन हो गया, इसका उद्देश्य क्या है, काम क्या होगा? तो इसका जो उपयोग है वो बीज उत्पादन, गुणवत्ता बीज पहचान, बीज प्रमाणन, तो ये जो काम है इसके लिए किया जाएगा। और ये किस थीम पर विकसित किया गया है ये भी ध्यान रखेंगे। तो उत्तम बीज समृद्ध किसान, ये थीम है, इसके आधार पर इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। अगला है, चुनाव आयोग ने पहली बार किस राज्य में वोट फ्रॉम होम विकल्प की शुरुआत की है? तो कहां से शुरुआत की गई है? ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, कर्नाटक से। दोस्तों चुनाव आयोग जो इलेक्शन कमीशन है उसने कर्नाटक विधानसभा चुनाव में पहली बार वोट फ्रॉम होम का विकल्प पेश किया है। यानी 80 वर्ष से ज़्यादा एज के जो लोग होंगे वो जो है, और जो विकलांग लोग होंगे उनके लिए ये व्यवस्था होगी, वो अपने घर से वोटिंग कर सकेंगे। 80 वर्ष से अधिक आयु के लगभग 8,900 व्यक्तियों और विकलांग व्यक्ति जो लोग हैं उन्होंने वोट फ्रॉम होम विकल्प का विकल्प चुना है। तो ये जो नई व्यवस्था है वो पहली बार की गई है और कर्नाटक विधानसभा में चुनाव आयोग ने ये विकल्प पेश किया है पहली बार। ध्यान रखेंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि अब क्या होगा, घर से ही जो लोग हैं वो वोटिंग कर सकेंगे, इसके लिए कोई व्यवस्था बनाई जाएगी और ऐसा पहली बार हो रहा है, ठीक है, ये ध्यान रखेंगे वोट फ्रॉम होम का विकल्प।
अगला है, भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस जो है ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है इक्कीस अप्रैल को। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों भारत में हर साल जो कौन सा दिवस है, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस, ये 21 अप्रैल को मनाया जाता है, राष्ट्र की उन्नति और बेहतरी में प्रशासनिक अधिकारियों के योगदान को चिन्हित करने के लिए। इस वर्ष के सिविल सेवा दिवस की थीम क्या है? तो विकसित भारत, नागरिकों को सशक्त बनाना और अंतिम मील तक पहुंचाना, ये इस साल की थीम है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में विज्ञान भवन में सोलहवें सिविल सेवा दिवस के अवसर पर लोगों को संबोधित किया और पहली बार ये जो दिवस है वो कब मनाया गया था? तो 2006 में विज्ञान भवन में ये मनाया गया था। तो ध्यान रखेंगे यहाँ से भी कि जो राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस है कब होता है, 21 अप्रैल को। इस साल की थीम क्या है? तो विकसित भारत, नागरिकों को सशक्त बनाना और अंतिम मील तक पहुंचाना, ये इस साल की थीम है। और ये पहली बार शुरू कब किया गया था? तो 2006 में ये पहली बार शुरू किया गया था। अगला है, तो दोस्तों ये थे 22 अप्रैल से संबंधित सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अब हम देखते हैं कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये कल के वीडियो को क्वेश्चन है जो आपसे पूछा था कि हाल ही में Uttar Pradesh सरकार ने किस वर्ष तक सरकारी विभागों में 100% इलेक्ट्रिक वाहन रखने का लक्ष्य रखा है। इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर बी था, 2030 तक, और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे अनुरोध करता हूँ जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग कोशिश किया करो कि क्वेश्चन का आंसर करें। ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले की हींग को जीआई टैग दिया गया? तो यहाँ पे जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑप्शन नंबर ए बलिया है, बी हाथरस है, सी औरैया और डी है बलरामपुर। ठीक है, तो जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में देना है और कोशिश करेंगे कि सभी लोग क्वेश्चन का आंसर करें। दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.